तहजीब, सियासत और सकाफत, हम दिखाते हैं सारे मनाजिर। हमारी खास पेशकश मंजरनामा, रोजाना शाम छह बजे सिर्फ चैनल वन न्यूज पर।
थोड़ी देर में शुरू होगी पीएम की डिनर डिप्लोमेसी पार्टी। यूपीए की सहयोगी दलों को किया आमंत्रित, संयुक्त रणनीति पर बनाने पर होगी चर्चा। केंद्र सरकार का कैग पर हल्ला बोल, कहा 2G की कम हुई नीलामी के लिए कैग जिम्मेदार। बाल ठाकरे की तबीयत में सुधार, तेजी से ठीक हो रहे हैं बाला साहब ठाकरे, दवा और दुआ का असर। और अहमदाबाद टेस्ट में भारत ने 521 रन पर घोषित की पहली पारी, जवाब में इंग्लैंड ने तीन विकेट सस्ते में गंवाए, अब सारा दारोमदार गेंदबाजों पर। नमस्कार, मैं हूं उदय सिन्हा और आप देख रहे हैं न्यूज लाइन। देखा जाए तो आजकल यूपीए सरकार के दिन अच्छे नहीं चल रहे। आए दिन उस पर भ्रष्टाचार के तमाम आरोप लग रहे हैं। एफडीआई और कमर तोड़ महंगाई ने आम जनता के बीच उसकी नकारात्मक छवि गढ़ी है और इन सब के बीच उस, उसके अपने सहयोगी दल ही मध्यावधि चुनाव की बात कर रहे हैं। समाजवादी पार्टी ने तो आगामी लोकसभा चुनाव के मद्देनजर 55 उम्मीदवारों के नाम का ऐलान करके दूसरी पार्टियों को कोसों पीछे छोड़ दिया है। न्यूज लाइन में हम अगले एक घंटे के दौरान इस पर विस्तार से चर्चा करेंगे। साथ ही ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर मनमोहन सिंह को क्यों करनी पड़ रही है डिनर डिप्लोमेसी। लेकिन आइए सबसे पहले बात करते हैं राहुल गांधी की, जिन्हें 2014 के लोकसभा चुनाव के मद्देनजर कांग्रेस की कमान सौंप दी गई है। भले आगामी लोकसभा चुनाव में अभी दो साल से का से ज्यादा का वक्त बचा हो, लेकिन तमाम पार्टियां अभी से ही इसकी तैयारी में जी जान से जुटी दिखाई दे रही हैं। पिछले काफी वक्त से राहुल गांधी को सरकार का संगठन में बड़ी भूमिका दिए जाने की अटकलें लग रही थी। अब कांग्रेस ने उनके हाथ में आगामी लोकसभा चुनाव की जिम्मेदारी सौंपकर उन्हें कांग्रेस की तरफ से प्रधानमंत्री पद का अनौपचारिक उम्मीदवार घोषित कर दिया है।
नौ तारीख को सूरजकुंड की संवाद बैठक के बाद मैंने आपसे कहा था कि कांग्रेस प्रेसिडेंट ने अपने समापन वक्तव्य में ये कहा है कि आगामी चुनाव को, लोकसभा चुनाव को देखते हुए उन्होंने एक समन्वय समिति बनाई है और तीन उप समितियाँ बनाई हैं। तो आज मैं आपको उसकी सूची दे रहा हूँ।
इस ऐलान ने राहुल गांधी को 2014 के आगामी लोकसभा चुनाव में कांग्रेस की तरफ से प्रधानमंत्री पद का अनौपचारिक उम्मीदवार बना दिया। इसके साथ ही ये भी तय हो गया कि मिशन 2014 में कांग्रेस के नेतृत्व वाली सरकार की तिकड़ी पूरी करने पर सफलता का सेहरा युवराज राहुल के सर पर ही सजेगा। चुनाव समन्वय समिति का अध्यक्ष बना कांग्रेस ने उनके हाथ में आगामी सरकार की कमान सौंप दी है। हालाँकि प्रधानमंत्री पद पर उनकी दावेदारी पर फ़िलहाल पार्टी संभल कर ही बोलती दिखाई दी।
गांधी की जो पोजीशन बढ़ी है उससे आप क्या कहेंगे? आपको लगता है कि 2014 इलेक्शन के लिए उनके प्रधानमंत्री उम्मीदवार के रूप में देखा जा रहा है और थोड़े से आगे बढ़ रही
ये ये तो नहीं कहा जा सकता कि उम्मीदवार के रूप में देखा जा सकता है, लेकिन इतना जरूर है कि वे उनका महत्व हमेशा से कांग्रेस पार्टी में था, है और रहेगा।
राहुल गांधी को 2014 का मिशन फतह करने के लिए गठित समन्वय समिति का अध्यक्ष बनाया गया है। इस समिति में राहुल का साथ देने के लिए कांग्रेस के भरोसेमंद लोगों की टीम बनाई गई है। इसमें सोनिया गांधी के राजनीतिक सलाहकार अहमद पटेल, सोनिया के करीबी और पार्टी के वरिष्ठ प्रवक्ता जनार्दन द्विवेदी, कांग्रेस महासचिव दिग्विजय सिंह, गांधी परिवार के करीबी और ग्रामीण विकास मंत्री जयराम रमेश और पूर्व लोकसभा सांसद मधुसूदन मिस्त्री को जगह दी गई है। चुनाव के लिए बनाई गई दूसरी उप समिति में भी राहुल के युवा ब्रिगेड को खासी तवज्जो मिली है। संदीप दीक्षित, मनीष तिवारी, दीपेंद्र हुड्डा और ज्योतिरादित्य सिंधिया को चुनाव उप समिति में बतौर सदस्य शामिल किया गया है। कई वरिष्ठ और घाघ नेताओं से लैस लोकसभा चुनाव समन्वय समिति की कमान राहुल गांधी को सौंपने के साथ ही ये तय हो गया है कि पार्टी अगला चुनाव उनकी ही अगुवाई में लड़ेगी। ऐसे में ये अगले चुनावों के बाद कांग्रेसी युवराज का प्रधानमंत्री पद पर ताजपोशी का सुरक्षित और सम्मानजनक रास्ता है। हालाँकि राहुल इस ज़िम्मेदारी पर कितना खरा उतरते हैं, ये आने वाला वक्त ही बताएगा। Bureau report, channel one news.
तो राहुल कितना खरा उतरेंगे ये आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन सवाल इस बात का है कि क्या राहुल अब तक किसी जिम्मेदारी से मुफीद थे? क्या उनके पास जिम्मेदारियाँ नहीं थी? उनके पास निश्चित तौर से जिम्मेदारियाँ थी और उन जिम्मेदारियों पर वो कहीं ना कहीं कांग्रेस अध्यक्ष के लिए खरे भी उतरे हैं, तभी उनके लिए ये पद तलाशा गया है और ये पद से उन्हें नवाजा गया है। हालाँकि इसके पीछे एक और भी और, और भी कारण हो सकता है। वो हो सकता है कि आखिर राहुल गांधी को, को प-, संस्था में, यानी कांग्रेस पार्टी में पार्टी में उन्हें क्या पद दिया जाए। बहुत दिनों से ऐसी चर्चा चल रही थी कि उन्हें कार्यकारी अध्यक्ष की ज़िम्मेदारी दी जाएगी, लेकिन मुझे लगता है कि कार्यकारी अध्यक्ष का होने का मतलब यह भी है कि जो जो रियल अध्यक्ष हैं, रियल अध्यक्ष चूँकि काम नहीं कर रहे हैं, इसलिए कार्यकारी अध्यक्ष की जरूरत पड़ी। ऐसी ऐसी बातें सुनने में आ रही हैं। कांग्रेस के जो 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 लोग हैं, जो दिग्गज लोग हैं, वो लोग कह रहे हैं कि शायद कांग्रेस पार्टी के संविधान में थोड़ा बहुत फेरबदल किया जाए और एक सेक्रेटरी जनरल का पद उसमें खोजा जाए और उस सेक्रेटरी जनरल के पद से उन्हें नवाजा जाए। तब तक के लिए 2014 के कोऑर्डिनेशन कमेटी चुनाव के बीच में तमाम पार्टियों से कोऑर्डिनेशन करने में और तमाम जो जो भी उम्मीदवार हैं उनके बीच के कोऑर्डिनेशन का अध्यक्ष राहुल गांधी को बनाकर ये लगभग साफ कर दिया गया है कि अगर वो चुनाव में टिकट देते हैं, उनके लोग जीतते हैं, कोऑर्डिनेशन ठीक होता है, तो ये एक तरीके से अघोषित प्रधानमंत्री पद के दावेदार हैं। और प्रधानमंत्री पद के दावेदार पहले से कांग्रेस नहीं कर सकती थी, उसकी अपनी मजबूरियाँ हैं। किसी भी जनतांत्रिक पार्टी की ये मजबूरी हो सकती है कि वो पहले से घोषित कैसे कर दे प्रधानमंत्री पद के दावेदार को, क्योंकि प्रधानमंत्री का जो पद है वो हमारे ख्याल से जो लेजिस्लेचर पार्टी है, लेजिस्लेचर पार्टी उसका निर्णय लेगी कि प्रधानमंत्री कौन होता है। लेकिन इसके निहितार्थ को जानने के लिए हम सबसे पहले चलते हैं शकील अंसारी साहब के पास। शकील अंसारी साहब हमारे साथ स्टूडियो में हैं। शकील अंसारी, आपका बहुत बहुत स्वागत है स्टूडियो में। शकील अंसारी साहब पुराने कांग्रेसी हैं, इस वक्त किसी पार्टी के पद पर नहीं है, वो बैकवर्ड कमीशन के वो सदस्य हैं। उनसे जानने की कोशिश इसलिए करते हैं कि वो कांग्रेस को बहुत अच्छी तरीके से समझते हैं और राहुल गांधी को जो ये नए पद से नवाजा गया है उसके निहितार्थ बता सकते हैं। शकील साहब,
देखिए, सबसे अहम बात यह है कि इस देश में या पूरी दुनिया में आगे या पीछे सभी जगह देखिए कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्हें पद से महत्व हासिल होती है और कुछ लोगों का महत्व इतना है कि जो उस पद पर जाए उस पद का महत्व बढ़ जाता है। तो उसमें एक राहुल गांधी जी हैं कि कांग्रेस के अंदर कोई पद की जरूरत उनको नहीं है, कोई महसूस नहीं की जाती है। इतनी बड़ी पर्सनालिटी है कि पद उनके लिए कोई महत्व नहीं रखता है। इसलिए अगर संविधान का संशोधन करना और ये वो बहुत सारी चर्चाएँ जो आपने की अभी, जो मार्केट में आमतौर पे की जाती है, हमको लगता है इसमें कोई बहुत नहीं है, दम है। सवाल असल है कि जो कांग्रेस के लोग, जो कांग्रेस के लीडर हैं, कांग्रेस के कार्यकर्ता हैं, उनकी जो इच्छा है कि राहुल गांधी जी को प्राइम मिनिस्टर की शक्ल में देखें हम, तो वो इच्छा की पूर्ति का ये एक रास्ता है कि वो स्वयं जनतांत्रिक तरीके से एक पार्टी के महासचिव के रूप में और एक नई जिम्मेदारी के रूप में जो चुनाव की चुनौतियों को स्वीकार करें। आखिर चुनाव जो किसी पार्टी के लिए होता है वो बहुत महत्व होता है। तो चुनाव की चू टोटल चुनौतियों को स्वीकार करके राहुल गांधी ने एक चुनौती स्वीकार की है और निश्चित रूप से यही मार्ग है उनके आगे की ताजपोशी का, ये मार्ग होगा। और कांग्रेस की इच्छा, कांग्रेस के कार्यकर्ताओं की इच्छा, और जब वो जनता के बीच जाएँगे, वो जनता को जिस तरह से चुनाव के मैदान में ले जाएँगे, तो उसी रूप में कांग्रेस पार्टी और यूपीए की सरकार बनती है अगर आगे आने वाले दिनों में, तो निश्चित रूप से वो।
जी। चलिए शकील साहब। जी। जी शकील साहब शकील साहब, जो बात हम कह रहे थे वही बात आपने उसकी तस्दीक कर दी कि हाँ, ये अनौपचारिक रूप से ये घोषणा हुई है कि राहुल गांधी ही प्रधानमंत्री पद के दावेदार हैं। अगर उनकी समन्वय समिति ठीक ठाक काम करती रही और अगर उनके लोग जीतते रहे, जीते अगले चुनाव में, तो निश्चित तौर से वो प्रधानमंत्री पद के दावेदार होंगे। ये आपका आकलन है, ठीक बात है। हम चला, हम दूसरी पार्टियों के नेताओं से भी हम जरा बात कर लें। स्टूडियो में हमारे साथ संबित पात्र जी जुड़े हुए हैं, दिल्ली प्रदेश के प्रवक्ता हैं भारतीय जनता पार्टी के। राहुल गांधी के मैं एक तरीके से ताजपोशी ही कहूंगा, अगर मैं ज्यादा अतिरेकपूर्ण अगर शब्दावली का इस्तेमाल कर रहा हूंगा तो संबित जी मुझे जरूर टोक देंगे आप, लेकिन राहुल जी के इस प्रकार के समन्वय समिति के अध्यक्ष बनने को आप कैसे देखते हैं?
देखिए, पहले मेरे आदरणीय मित्र शकील जी ने बहुत अच्छे तरीके से कहा कि राहुल गांधी जी इतने महान हैं कि उनके लिए किसी पद इत्यादि की आवश्यकता ही नहीं है, वो बहुत महान है।
जी जी
मैं राष्ट्र से आपके चैनल के माध्यम से पूछना चाहता हूं, महान हो सकते हैं, अच्छे व्यक्ति हो सकते हैं, कि महान केवल इसलिए हैं क्योंकि उन्होंने एक वंश में जन्म लिया या उन्होंने ऐसा कुछ महान काम किया है जिसके लिए उनकी महानता की गाथा गाई जा रही है। मैं एक साधारण गरीब परिवार से उड़ीसा या बिहार से हो सकता हूं, तो मैं महान नहीं हूं। मुझे पद चाहिए, मुझे अपने आप को सिद्ध करना पड़ेगा, तब जाके मैं किसी पद को बना, पद पर जा सकता हूं। किंतु राहुल जी इतने महान हैं कि उन्हें कुछ सिद्ध करने की आवश्यकता नहीं है। खैर, ये उनके पार्टी का विषय है। मैं तीन बिंदु यहां रखना चाहता हूं।
जी।
अभी मैंने जनार्दन द्विवेदी जी को कहा कि सूरज कुंड में काफी मंथन के बाद यह जो है नतीजा निकल के आया कि राहुल गांधी ही जो है अमृत का घड़ा है। मैं पूछता हूं कि इसके लिए मंथन करने की क्या आवश्यकता थी? इसके लिए इतने दूर बस में बैठ के सूरज कुंड जाने की क्या आवश्यकता थी? जब गांधी नेहरू परिवार में एक बालक का जन्म होता है, उसी दिन वो प्रधानमंत्री के लिए उपयुक्त कैंडिडेट हो जाता है, उसके लिए मंथन की आवश्यकता नहीं है, पहला। दूसरा विषय है, शेक्सपियर का एक बहुत अच्छा कहावत है कि what's there in a name, नाम में क्या रखा है, आखिर गुणवत्ता में रखा है। चाहे आप उन्हें सेक्रेटरी जनरल कहें या जनरल सेक्रेटरी कहें, गुण तो वही रहेंगे। गुण ऐसे वही रहेंगे कि देखिए, राहुल जी जो है वो बिहार भी गए, चुनाव का कमान उन्होंने बिहार में भी संभाला। राहुल जी यूपी में गए, चुनाव का कमान उन्होंने वहां भी संभाला और नतीजा हमने वहां भी देखा है। आज मैं भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता के नाते बड़े खुशी-खुशी यहां कह सकता हूं कि ईश्वर करे उसी प्रकार वो 2014 के भी चुनाव को संभालें और और देश की जनता को राहत मिले, इस सरकार से राहत मिले और प्रधानमंत्री वो कभी ना बन पाए, ताकि जो आम जनता है वो रात को अपनी डिनर कर सके।
चलिए
और आज जो प्रधानमंत्री डिनर की डिप्लोमेसी कर रहे हैं वो तो बिरयानी खा रहे हैं और आम जनता यहाँ खाने के लिए त्राहिमाम त्राहिमाम कर रही है, इससे बचाव होगा।
चलिए संपित जी संपित जी, आप अपने शब्दों में छुपे हुए तंज को अगर आप कंटिन्यू रख, रखते तो ज़्यादा अच्छा होता, लेकिन आपने अपनी इच्छा भी ज़ाहिर कर दी कि ये सरकार रिपीट नहीं हो, ऐसी इच्छा ज़ाहिर कर दी। हम चलते हैं अली अनवर साहब के पास। अली अनवर साहब सांसद हैं ज़्यादा यूके और तेज तर्रार नेता है। हम उनसे पूछते हैं कि राहुल गांधी के इस ताशपोशी के निहितार्थ क्या है। अली अनवर साहब।
देखिए, ये उनकी पार्टी का मामला है,
जी।
किसको बनाते हैं किसको नहीं बनाते हैं। मानो तो शिव नहीं तो पत्थर।
जी।
और देखिए, कुछ लोग सोने का चम्मच मुँह में लेकर मुँह में लेकर पैदा होते हैं। अब हमारे शकील भाई कम काबिल हैं
जी।
तो बहुतों को पढ़ा सकते हैं, ट्यूटोरियल क्लास ले सकते हैं राजनीति का, लेकिन उनको सपना भी देखने का और हमारे जैसे लोगों को कि भाई हम इस पद पर इस मुल्क में पहुँच सकते हैं,
जी।
सलाहियत और काबिलियत की बात कहाँ आती है।
हम्म।
इसलिए ये सब बात है, कहने की बात है, डेमोक्रेसी का चुनाव का हवाला देने की बात है।
जी।
कोई इनर डेमोक्रेसी या आउटर डेमोक्रेसी कहीं कुछ है नहीं। वंशवाद चल रहा है,
जी।
कुनबा परस्ती चल रही है,
जी।
खुशामद और चापलूसी का और चापलूसी का बोलबाला है।
लेकिन अली अनवर साहब, ये तो और कई दूसरी पार्टियों में भी इसी तरीके से चल रहा है, तो आप सबके लिए कह रहे हैं या सिर्फ कांग्रेस के लिए कह रहे हैं?
हम सबके लिए कह रहे हैं,
सब। जी जी जी।
केवल कांग्रेस पार्टी के लिए नहीं कह रहे हैं।
जी जी जी, जहाँ भी कुनबा परस्ती चल रही हो।
और इनके यहाँ तो तुम्बा फेरी है, कौन नई बात है।
जी।
राहुल जी पहले ही से सर्वशक्तिमान और ऑल माइटी लीडर हैं और सब जानता है कि अगले कांग्रेस के प्रधानमंत्री के कैंडिडेट हैं।
जी।
अरे ये ये नाटक क्या है?
जी।
गाड़ी में आ, आगे का चक्का खोल करके पीछे कर देना, पीछे का चक्का खोल करके आगे देना कर देना है।
जी।
और इससे ज्यादा क्या है?
जी ठीक बात है अली अनवर साहब, हम आपके साथ फिर लौट कर आएँगे। Manohar Manoj जी भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। Manohar Manoj जी से एक कमेंट लेते हैं संक्षेप में, उसके बाद अगले अगले समाचार पर चलते हैं। Manohar Manoj जी, कैसे देखते हैं आप राहुल गांधी जी की ताजपोशी?
देखिए, कांग्रेस पार्टी के खिलाफ आज तमाम मुद्दों पर जो है विरोध चल रहा है, चाहे वो भ्रष्टाचार हो, महँगाई हो, या जो है तमाम तरीके के जो है कई तरीके के संवैधानिक संस्थाओं की जो अवमानना हो रही है। लेकिन इन सब विरोधों के बड़ा ही एक सामान्य बिंदु यह है कि ऐसे आरोप अन्य दलों पर, अन्य सरकारों पर और विपक्ष में भी ये चीजें लागू रही हैं। क्योंकि भ्रष्टाचार के मुद्दे पर विपक्ष भी उतना ही दोषी रहा है जितना सत्ता पक्ष। लेकिन वंशवाद एक ऐसा मुद्दा है जिसकी जो है चैंपियन जो है वो कांग्रेस पार्टी रही है। और इस देश में आजादी के बाद जब नेहरू जी को चाहे जिस तरीके से भी हो प्रधानमंत्री का पद मिला, तो यहाँ पर कांग्रेस पार्टी महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू और उसके बाद जो है केवल नेहरू वंश के ही लोग रहे। और आजादी के दौरान जितने बड़े स्टॉलवार्ट थे वो सब हाशिए पर चले गए।
जी।
मैंने पहले भी आपके कार्यक्रम में कहा था कि राहुल गांधी जिस तरीके से अपनी राजनीतिक गतिविधियाँ करते हैं, जिस तरीके से किसानों और आदिवासियों में जाते हैं, चाहे वो पॉलिटिकल पोस्चरिंग के ही तहत क्यों ना हो, कहीं ना कहीं लगता है कि उनका एक कंसर्न है। परंतु यदि राहुल गांधी यदि यह घोषणा कर देते कि वह देश के कभी प्रधानमंत्री नहीं बनेंगे, तो वो, वो इतिहास में दर्ज हो जाते एक ऐसे नेहरू गांधी परिवार से व्यक्ति के रूप में जो कि पद का भूखा नहीं है। परंतु कांग्रेस पार्टी याहे गाहे ये के प्रकार उनको प्रोजेक्ट करना चाहती थी। परंतु एक बात मैं जरूर क्रेडिट देना चाहूँगा कि कांग्रेस पार्टी ने उस समय उनके हाथ में कमान दी है जब रिस्क ज्यादा है और उन्हें कहीं ना कहीं अपने को, अपने नेतृत्व क्षमता को कसौटी पर कसना होगा। और वह भी उस स्थिति में जबकि उत्तर प्रदेश और बिहार के चुनाव में राहुल गांधी की सारी जो है पॉलिटिकल कैप्टनसी जो है वो फेल हो चुकी हो, हो चुकी है बहुत पहले से ही।
जी। जी।
तो ऐसे में जिस तरीके से नया कमान सौंपा गया है, वह एक तरफ उनकी अग्नि परीक्षा तो लेगा ही, दूसरी तरीके से इस देश में राजनीतिक वंशवाद पर एक नए सिरे से बहस को जो है ये आमंत्रित भी करेगा।
जी।
क्योंकि कांग्रेस पार्टी युवाओं के नाम, युवाओं का नाम लेती है, लेकिन कौन से युवा उनके यहाँ प्रोजेक्ट होते हैं? सचिन पायलट, ज्योतिराव सिंधिया, या ये संदीप दीक्षित, ये सब लोग कौन है? ये कांग्रेस के सारे बड़े क्षत्रपों के नेता हैं और इन्हें इसलिए आगे बढ़ाया जाता है कि जो मुख्य कमान जो नेहरू गांधी परिवार का है उनके उनको जो है नेतृत्व माने और आगे किसी तरीके का जो है नेतृत्व का संकट पैदा न हो।
जी Manohar Manoj जी, आपकी बात बिल्कुल स्पष्ट है। आप क्या कहना चाहते हैं बिल्कुल स्पष्ट है। एक राहुल गांधी की ताजपोशी को अगर चुनाव से जोड़ करके हम देखें तो एक और चुनावी घटना ही हुई है। लोकसभा के 55 उम्मीदवारों की सूची समाजवादी पार्टी ने आज जारी कर दी है। लोकसभा चुनाव के लिए मोर्चाबंदी तेज करते हुए समाजवादी पार्टी ने यह काम किया। लोकसभा चुनाव के लिए मोर्चाबंदी करते हुए समाजवादी पार्टी ने लोकसभा चुनाव के लिए 55 उम्मीदवारों के नाम का ऐलान कर दिया है। इसमें पार्टी सुप्रीमो मुलायम सिंह यादव, उनकी बहू और उनके दो भतीजे भी शामिल हैं। मुलायम मैनपुरी से लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे तो क्या ये मान लिया जाना चाहिए कि मध्यावधि चुनावों की आशंका जाहिर करने वाले मुलायम इसी के मद्देनजर वक्त से पहले ये ऐलान कर दिए हैं?